बच्चों, आज हम अपनी पाठ्य पुस्तक व्याकरण भारती में पाठ सात नाम वाले शब्द यानी संज्ञा पढ़ेंगे। सभी वस्तुओं का कोई ना कोई नाम होता है। ऐसी कोई भी वस्तु नहीं है जिसका नाम नहीं हो। नाम वाले शब्दों को ही संज्ञा कहते हैं। बच्चों, नामों की मदद से ही हम व्यक्तियों, वस्तुओं, जगहों एवं पशुओं की पहचान कर पाते हैं। जैसे यहाँ देखिए, दादी, बेटी, पिता, बेटा और माँ, ये सभी व्यक्तियों के नाम हैं। अलमारी, मेज, कुर्सी, बोर्ड और खिलौने वस्तुओं के नाम हैं। डाकघर, बाजार, पाठशाला और बगीचा जगहों के नाम हैं। जेब्रा, मधुमक्खी, भालू, बंदर और जिराफ पशुओं के नाम हैं। कुछ और नाम जैसे नदियों के नाम हैं गंगा, यमुना, कावेरी और पहाड़ों के नाम हिमालय, अरावली और कैलाश। अब हम महीनों के नाम देखते हैं जैसे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। दिनों के नाम रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार है। बच्चों, अब हम अपनी पाठ्य पुस्तक पढ़ेंगे नाम वाले शब्द। इन चित्रों को देखो और इनके नाम बोलो। गिलास, किताब, घड़ी, छाता, जहाज, चाकू, मटर, पंखा। ये सभी वस्तुएँ हैं। हर वस्तु का नाम होता है। कुछ और नाम जानो। लड़की, आदमी, औरत। बच्चों, लड़की, आदमी, औरत व्यक्तियों के नाम हैं। हिरण, बकरी, बगुला। हिरण, बकरी और बगुला पशुओं के नाम हैं। बाजार, बगीचा, स्कूल जगहों के नाम हैं। तो बच्चों, आपने देखा हर व्यक्ति, वस्तु और स्थान का अपना नाम होता है। तो बच्चों, हमने सीखा कि हर व्यक्ति, वस्तु और स्थान का अपना नाम होता है। नाम वाले शब्दों को ही संज्ञा कहते हैं।